Hello everyone, good evening. मैं शरद यादव एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे अपने यूट्यूब चैनल Glance Academy पर। दोस्तों, इसमें हम लोग कवर कर रहे हैं ghatna chakra purvavlokan सीरीज, जो कि आठ वॉल्यूम में बुक आती है। उसके अंतर्गत Indian Geography के शॉर्ट नोट्स को कवर किया जा रहा है, जो कि हर एक सब्जेक्ट के तैयार कर दिए गए हमारी टीम के द्वारा, Glance Academy के द्वारा। पूरे यूट्यूब पर कोई भी ऐसा चैनल नहीं होगा जो घटना चक्र की क्लासेस तो देता होगा लेकिन शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि इसमें बहुत मेहनत लगता है। पिछले डेढ़ दो महीने से मैं खुद इसमें लगा पड़ा हूँ। हमारी टीम में निशु मैम भी लगी पड़ी थी और एक दो मेंबर थे जिनके द्वारा ये पूरे के पूरे शॉर्ट नोट्स तैयार किए गए। और ऐसा इसलिए क्योंकि RO/ARO का जो एग्जाम होने वाला है आपका ग्यारह फरवरी को या फिर UPPCS मार्च में होने वाला है, उसके लिए आप लोग घटना चक्र पढ़ना तो चाहते हैं और पढ़ते भी हैं, लेकिन उसका रिवीजन नहीं हो पाता क्योंकि वो दो ढाई हज़ार पेजेस की सारी आठ वॉल्यूम में बुक होती है। तो हमने उसको तीन सौ पेज में, साढ़े तीन सौ पेज में कन्वर्ट किया, सारे चैप्टर्स को शामिल किया, कोई भी चैप्टर नहीं छोड़ा और सभी राज्यों के जो पीसीएस के प्रश्न आए हुए हैं, यूपीएससी के प्रश्न आए हुए हैं, उनको समाहित करते हुए एक बहुत ही अंडरस्टैंडिंग के साथ और कह सकते हैं इंटरलिंकिंग और कनेक्टिंग के साथ हमने इस नोट्स को तैयार किया और जिसको बहुत सारे लोगों ने जो है कि सराहा, एप्रिसिएशन किया उसका, मतलब उन लोगों को पसंद आया ये चीज़ें। और इस चीज़ों के साथ आप भी अगर इस चीज़ को लेना चाहते हैं, इसकी PDF लेना चाहते हैं, तो पहले तो आप डेमो PDF देख लीजिए, इसकी टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट कर दी गई है। बाद में आप WhatsApp का नंबर दिया गया वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां मोर सेक्शन होता है, वहां पर आप मैसेज करके इंक्वायरी ले सकते हैं और वहीं से आप इस PDF को परचेस कर सकते हैं। देखिए, ये PDF आपको बर्गर के प्राइस से भी कम प्राइस में मिलेगी, इसलिए आप इसको ईजिली परचेस कर सकते हो। और उन सभी PDF पे मैं रेगुलर सारी क्लासेस देता रहूंगा। एग्जाम से पहले आपकी क्लासेस सभी कंप्लीट हो जाएंगी, जनवरी फर्स्ट वीक तक टारगेट है और आप रिवीजन भी कर पाओगे, जो कि आप कॉन्फिडेंस के साथ जाओगे एग्जाम देने तो आपका एग्जाम में बेहतर स्कोर आएगा। और इससे पहले आप Indian Geography और इंडियन पॉलिटी के शॉर्ट नोट्स की जो मैंने अलग से प्लेलिस्ट बनाई है, वहाँ पे जो भी सात आठ क्लासेज हो चुकी है उनको देख लीजिए, फिर आपको एक आइडिया लग जाएगा कि कितना ये बेनिफिशियल है आपकी तैयारी में। तो इन्हीं सब बातों के साथ अब शुरू करते हैं आज के लेक्चर को। और आज हमारा चैप्टर नंबर थर्टीन एग्रीकल्चर शुरू होगा, क्योंकि इससे पहले के चैप्टर्स हमने पढ़ लिए हैं। तो यहाँ पर जो पहला टॉपिक है दोस्तों, इसमें स्थायी कृषि यानी कि पर्माकल्चर जो होता है और पारंपरिक रासायनिक कृषि, इसमें एक अंतर की बात की जाती है कि कौन-कौन से अंतर होते हैं। स्थायी कृषि को हम इंग्लिश में पर्माकल्चर भी कहते हैं और कभी-कभी एग्जामिनर इसी शब्द से प्रश्न पूछ लेता है। परमा मतलब होता है परमानेंट, तो परमानेंट कृषि हो जाती है यहाँ पर। तो देखिए, सबसे पहली बात जो आपकी पारंपरिक कृषि थी, जो रासायनिक आधारित थी, जो खासकर केमिकल पेस्टिसाइड, जो बहुत सारे केमिकल यूरिया वगैरह डाली जाती थी, जिसकी वजह से मिट्टी के पोषक तत्वों की भी कमी होती थी, तो उस कृषि से स्थायी कृषि किस प्रकार से डिफरेंट है, किस प्रकार से अलग है, उसके बारे में हम यहाँ बात करेंगे। पहली चीज, पारंपरिक कृषि जो होती है दोस्तों, एक धान्य कृषि को प्रोत्साहित करती है, जबकि स्थायी कृषि एक धान्य कृषि पद्धति को हतोत्साहित करती है, यानी कि कम करती है। क्यों ऐसा कर रहा हूँ? क्योंकि कई बार आप देखोगे, अगर आप खेती किसानी से जुड़े होंगे या आसपास के आप क्षेत्रों में देखोगे, तो अगर कोई किसान लगातार हर साल मई जून में धान की फसल बोता है तो वो हर साल धान की फसल ही बो रहा है उस मिट्टी में। अक्टूबर नवंबर में आके वो रबी फसल, it means कि आलू की खेती करता है या फिर आपके मटर की खेती करता है या फिर गेहूं बोता है, या कोई किसान ऐसा है जो खरीफ के समय अप्रैल मई के आसपास गन्ने की खेती करता है और गन्ने को ही तो एक ही फसल को वो हर साल उसी जमीन पर बोते रहते हैं, जिससे जमीन की उर्वरा शक्ति और पोषक तत्व में गिरावट आता है। लेकिन जब किसान को कहा जाता है कि आप दूसरी फसल को भी बोया करिए जिससे आपकी मिट्टी की उर्वरा शक्ति मजबूत हो, तो वो अपने आर्थिक लाभों को देखता है और जिसकी वजह से वो एक धान्य पद्धति पे चलता है कि जो हम फसल बो रहे हैं हम वही फसल बोते हुए आएंगे। तो ये पारंपरिक कृषि से जो है कि बढ़ावा मिलता है, जबकि स्थायी कृषि इस चीज को हतोत्साहित करती है। पारंपरिक कृषि से मृदा की लवणता में वृद्धि होती है और मैंने पिछली क्लासेस में ही बताया है कि मृदा की लवणता और क्षारीयता अगर बहुत अधिक होंगे तो आपकी फसल बर्बाद होगी, खेती बहुत अच्छी नहीं होगी। इसीलिए मृदा में लवणता भी कम होनी चाहिए, क्षारीयता भी कम होनी चाहिए, जिसका एवरेज मानक रखा गया छः से सात के बीच में अगर पीएच मान रहता है तो आपकी कृषि बहुत बेहतर होगी। और ये गुण आपको स्थायी कृषि से मिलेगा, जिसमें मृदा की लवणता को समाप्त कर दिया जाता है या बहुत कम कर दिया जाता है, नॉर्मल हो जाती है, जिससे आपकी खेती अच्छी होती है। दूसरी बात, इसमें मल्चिंग की जो पद्धति है, क्योंकि पारंपरिक जो मल्चिंग प्रथा महत्वपूर्ण होती है, जो पारंपरिक कृषि होती है उसमें मल्चिंग प्रथा महत्वपूर्ण नहीं है, जबकि स्थायी कृषि में मल्चिंग प्रथा महत्वपूर्ण होती है। अब आपके दिमाग में प्रश्न आएगा कि सर ये मल्चिंग क्या होता है, तो मान लेते हैं कि आपका एक जमीन का टुकड़ा है, ठीक है, ये मान लीजिए एक जमीन का टुकड़ा है और इस पे आपने धान या गेहूं या गन्ना या कोई सी भी फसल बोई थी, तो आप देखोगे कि जब आप फसल को काटते हो तो उसमें नीचे कुछ इस तरीके की जड़ें या कुछ घास छूट जाती है, कुछ इस तरीके की आपको देखने को मिलेगी। स्पेशली धान या गेहूं के खेतों में जब जाओगे तो जब किसान इसको काटता है तो पूरा जमीन से नहीं काटता है, बल्कि कुछ इस प्रकार से घासें या उसकी जड़ें रह जाती हैं। और अगर इन जड़ों को निकाल दिया जाए और उसके बाद जुताई कर दी जाए या इनको जला दिया जाए तो ये नुकसान होता है, क्योंकि इससे मृदा की उर्वरा शक्ति कम होती है। असल में ये जैविक पदार्थ ही तो है, अगर हम इसे इसी तरीके से छोड़ दें और ये अपने आप स्वतः गल जाएंगी, हम इसी में कोई नई फसल बो दें, तो कहीं ना कहीं जो इनके पोषक तत्व होंगे वो मृदा को प्राप्त हो जाएंगे। और यही चीज स्थायी कृषि में होती है कि मल्चिंग, मल्चिंग मतलब होता है कृषि के अवशिष्ट होना, जो कृषि का अपशिष्ट बच जाता है खेतों में, जो जड़ जड़ के रूप में रहता है, ये कृषि स्थायी कृषि के लिए महत्वपूर्ण होता है, जिससे कृषि की उर्वरा क्षमता में भी वृद्धि होती है। वहीं अगर हम बात करें तो प्राकृतिक संसाधनों का संधारणीय प्रयोग करके कृषि करना ही स्थायी कृषि यानी कि पर्माकल्चर होता है। अब हम मल्चिंग को हम संधारणीय तरीके से तो प्रयोग कर रहे हैं, हमने ऊपर की फसल को, गेहूं को अगर हम बात करें, गेहूं का एक बहुत बड़ा ऐसे करके एक पौधा है, ठीक है, एक गेहूं का पौधा है और यहाँ पे बाली भी आई हुई है, ठीक है, बाली मतलब उसके दाने, और नीचे जड़ हो गई। तो हमने ऊपर की फसल से तो गेहूं प्राप्त कर लिया और बीज की फसल को हमने भूसे के रूप में प्रयोग कर लिया, और अब ये जो मल्चिंग के रूप में जड़ रह गई इसको हमने मिट्टी की उर्वरा क्षमता बढ़ाने के लिए योग कर लिया। तो इसी को हम कहते हैं कि प्राकृतिक संसाधनों का संधारणीय अगर आप प्रयोग कर रहे हो तो उसी को हम स्थायी कृषि कहते हैं, पर्माकल्चर।
वहीं स्थायी कृषि शुष्क एवं अर्ध शुष्क क्षेत्रों में भी प्रभावकारी होती है। मीन्स कि जहां पर अगर पानी नहीं है या पानी की कमी देखी जाती है, सिंचाई बहुत कम होती है, एक से दो ही बार कर सकते हैं, तो वहां पर ये पद्धति बहुत अच्छी होती है। क्योंकि ये जो आपका जो मल्चिंग होता है ना, ये वाला जो खाद के रूप में काम करेगा, क्योंकि इसमें जो पानी की मात्रा होती है जैविक अपघटक में, ये मिट्टी में नमी को बनाए रखेगा, जिससे शुष्क या अर्ध शुष्क क्षेत्र जहां पे बारिश नहीं हो पा रही है तो वहां की मिट्टी में ये नमी को बनाए रखेगा, जिससे प्रभावकारी खेती वहां पर भी होती है। उसी तरह एक और कॉन्सेप्ट है दोस्तों कृषि में, जिसे हम लोग कहते हैं जीरो टिलेज, यानी कि शून्य जुताई। मतलब कि किसान क्या करता है, जब खेती करता है तो खेतों को जोत देता है, ठीक है, कुछ इस तरीके से जगह जगह पे जो है कि हल वगैरह चलाता है, ट्रैक्टर चलाता है, जिससे इनकी जुताई कर देता है। लेकिन ये एक पद्धति होती है जो कि खेती के लिए बेहतर मानी जाती है, जीरो टिलेज यानी कि शून्य जुताई। इसमें आप किसी भी प्रकार की जुताई मत करो खेत में। जैसे फसल की लागत में इससे कमी आने लगेगी, अगर आप लाभ इसके देखना चाहते हो तो फसल की लागत में कमी आएगी। फसल अवशेष खेत में ही जिससे सड़कर खाद बनती है। अब जैसे मल्चिंग क्या होता है, जो फसल के अवशेष होते हैं मल्चिंग ही तो होती है, अगर वो खेत में ही छोड़ दिया जाए तो कहीं ना कहीं वो सड़ गल के क्या होगा, मृदा में खाद के रूप में काम करेगा और इससे उर्वरक के उपभोग में भी कमी आएगी। हम उर्वरक इसीलिए तो डालते हैं कि ताकि मृदा की क्षमता वृद्धि हो, फसल की पैदावार अच्छी हो। लेकिन अगर हम फसल अवशेष को खेत में ही छोड़ देते हैं, खाद के रूप में पड़े रहने देते हैं, तो वो उर्वरक का काम करेगा, आपके खाद का काम करेगा, जिससे उर्वरक का उपभोग नहीं होगा, यानी खेतों में लोग उर्वरक कम डालेंगे। वहीं फसलों द्वारा जो अवशोषित होती है कार्बन डाइऑक्साइड, वो मृदा में कार्बन पृथक्करण संभव बनाएगा, क्योंकि जो सी ओ टू है ये जो फसलों द्वारा अवशोषित की जाती है, तो जो फसल का मल्चिंग वाला पार्ट रह गया है उसमें भी तो सी ओ टू बैठा होगा, तो ये क्या करेगा, मृदा में जो है कि कार्बन का पृथक्करण करेगा, जिसे हम लोग कार्बन साइकिल पढ़ते हैं, कार्बन चक्र पढ़ते हैं, कि बॉडी के हर पार्ट में कार्बन शामिल है या विश्व के हर प्रकृति के हर घटक में कार्बन शामिल है, चाहे वो जीव जंतु हो, चाहे पेड़ पौधे हो, चाहे मनुष्य हो, चाहे कुछ भी हो। और उन कार्बन का निकलना शामिल होना, निकलना शामिल होना, यही चीज कार्बन चक्र कहलाती है। तो इसको भी इजीली करेगा। गेहूं धान जैसी अगली बुआई करना संभव हो सकेगा आसान, क्योंकि आपको किसी प्रकार की जब जुताई नहीं करनी है तो आप आसानी से उसमें उस फसल को बो सकोगे, क्योंकि उसके लिए पर्याप्त मात्रा में उर्वरक मिलेगा, पर्याप्त मात्रा में जो है कि नमी मिलेगी, पर्याप्त मात्रा में उसमें पोषक तत्व मिलेंगे, जिससे वो खेती जो है कि और भी बेहतर हो सकेगी। तो यहाँ पर आपने देखा कि शून्य जुताई का क्या लाभ होता है। और दूसरी एक और लाभ के तौर पर मैं अगर आपको बता दूं तो आपकी जल बचत भी होगी, क्योंकि आप जब सिंचाई करते हो तो जब मृदा में जो नमी होती है ना, वो धूप के द्वारा अवशोषित कर ली जाती है, वाष्पीकृत हो जाती है वहां से नमी, और फिर आप उसमें पौधा लगाने के बाद या जो है कि फसल लगाने के बाद आप क्या करते हो, उसमें पानी से सिंचाई करते हो। लेकिन अगर आप शून्य जुताई कर रहे हो तो मिट्टी के अंदर जो नमी है, जो इससे पहले की फसल में नमी थी, वो बनी रहेगी, जिससे सिंचाई की आवश्यकता भी अगर होगी तो कम स्तर पे होगी।
और जिससे पानी की बचत होगी। वहीं एक अगले पॉइंट की अगर हम बात करें तो भारतीय कृषि का इतिहास पुस्तक के कौन लेखक हैं, तो एम एस रंधावा साहब हैं, और ये पूछा जाता है, इसका फुल फॉर्म है मोहिंदर सिंह रंधावा। इट मीन्स कि हिस्ट्री ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर, ये बुक के बारे में भी पूछ लिया जाता है। फिर अगले प्रश्न की ओर देखें या अगले पॉइंट की ओर कि कृषि में फर्टिगेशन के क्या लाभ हैं। देखिए ये वो टर्म्स है दोस्तों जो आपको जो है कि न तो किसी पॉइंटर में मिलेंगे न किसी और जगह। आप अगर ढंग से घटना चक्र का स्टडी करते होंगे तो आपको वहां पर ये सारे पॉइंट आपको ढंग से मिल जाते हैं। अब जैसे यहाँ पर अगर हम देखें कि कृषि में फर्टिगेशन, फर्टिगेशन का मतलब क्या होता है दोस्तों, मतलब फर्टी मतलब होता है फर्टिलाइजर यानी उर्वरक, और गेशन जो बना है इरिगेशन से, इट मीन्स कि सिंचाई। तो उर्वरक और सिंचाई इन दोनों को आपस में मिलाने की पद्धति को ही हम फर्टिगेशन कहते हैं। मैं इसको तोड़ के दिखा रहा हूं आपको इस शब्द को। ये हो गया फर्टी, अगर हम इसे फर्टिलाइजर कहेंगे तो उर्वरक हो जाएगा, और ये जो गेशन है अगर हम इसके आगे इरिगेशन लगाते तो इरिगेशन मतलब होता है सिंचाई। तो उर्वरक और सिंचाई पद्धति को आपस में मिलाकर जो कृषि की जाती है उसी को हम कहते हैं फर्टिगेशन पद्धति। जैसे फर्टिगेशन का एक एग्जाम्पल है कि जल में उर्वरक को घोलकर सिंचाई करना, यानी कि अभी जो केवल आप जल से सिंचाई करते हो, एक बार सिंचाई करते हो जल से, फिर दूसरी बार आप केवल उर्वरक छिड़कते हो, तो उसके लिए भी मजदूर चाहिए होता है, मालिक चाहिए होता है, सारी चीजें होती हैं, सामान चाहिए होता है। तो क्यों ना आप जल में ही उर्वरक घोल दो और आपको जल भी मिल जाएगा, मतलब फसल को पानी भी मिल जाएगा और उर्वरक भी मिल जाएगा। तो यही होता है फर्टिगेशन। इसका लाभ क्या होता है, पहली चीज कि सिंचाई जल की क्षारीयता का नियंत्रण संभव होता है। अगर जिस जल से हम सिंचाई कर रहे हैं अगर उसकी क्षारीयता का मान बढ़ गया तो फसल को नुकसान करेगा, या अम्लीयता का मान बढ़ गया तो भी फसल को नुकसान करेगा, क्योंकि अम्लीयता और क्षारीयता दोनों बैलेंस वे में होनी चाहिए, जिसका पीएच मान सामान्यतः छः से सात के बीच में होना चाहिए, तभी वो खेती अच्छी हो पाएगी। वहीं पौधों में पोषक मात्रा में वृद्धि होती है। पौधों में भी क्या होता है, पोषक मात्रा में वृद्धि होगी, रासायनिक पोषकों के निक्षालन में कमी आएगी, क्योंकि अगर हम केवल जल से सिंचाई कर देते हैं तो जो भी जो रासायनिक पोषक तत्व होते हैं मृदा के, पौधों के या जो उर्वरक के, वो निक्षालन यानी लीचिंग की पद्धति से गहरी भूमि में चले जाते हैं, यानी कि भूमि की सतह को छोड़कर नीचे की ओर बह जाते हैं पानी से, जिससे पौधों को आवश्यक पोषक तत्व नहीं मिल पाता और वो सूखने और मुरझाने लगते हैं। तो इसमें जब कमी होगी तो सारे के सारे पोषक तत्व मृदा की ऊपरी सतह पर रहेंगे, जिससे पौधों की जड़ों और उनके तनों के माध्यम से पौधों को हरा भरा रखेंगे। वहीं नाइट्रोजनी, पोटास आदि जल में घुलनशील उर्वरक हैं, तो हम नाइट्रोजन, जो कि पौधों को नाइट्रोजन प्रकृति से नहीं मिल पाती डायरेक्ट, इसके लिए वो नाइट्रेट की फॉर्म में लेते हैं, जिसके लिए अलग-अलग वो राइजोबियम जैसे, या फिर आपकी फसलों में सोरगम हो गया और ढैंचा हो गया, सनई हो गया, मटर हो गई, इन पौधों के प्रयोग से मिट्टी में नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ती है। लेकिन अगर हम नाइट्रोजन को डायरेक्ट जो है कि जल में घोल कर देने लगे तो घुलनशील होने की वजह से पोटास मतलब सल्फर हो गया, और आपको पता है कि अगर कृषि करनी है तो नाइट्रोजन और सल्फर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं मृदा के लिए, तो वहां पर यह भी समस्या दूर होगी और जल में घुलनशील होने की वजह से जल के साथ आप ये भी कृत्रिम रूप से बढ़ा सकते हो। जबकि फास्फोरस मतलब फास्फेट और फास्फोरस अघुलनशील होते हैं।
ठीक है, तो सल्फर तो होता है लेकिन पोटास को सल्फर कहते हैं। तो ये चीजें आपको बेनिफिट देंगी। तो यही दो तीन पॉइंट मैंने आपको बताया, जैसे कि पर्माकल्चर क्या होता है, जीरो टिलेज क्या होता है, या फिर आपका जो फर्टिगेशन क्या होता है, क्योंकि ऐसे प्रश्न यूपीएससी और UPPCS ये दोनों का ट्रेंड रहा है ऐसे प्रश्नों को पूछने का जो कॉन्सेप्ट पे आधारित होते हैं। और कई बार आपसे यह भी पूछ लिया जाता है कि कृषि की कौन सी ऐसी पद्धति है जो पारितंत्र अनुकूली मानी जाती है, it means कि इकोसिस्टम के अनुकूल होते हैं। तो वो तीन चार पॉइंट की अलग-अलग पद्धति होती है, जैसे फसल विविधीकरण। अगर आप एक फसली फसल बो रहे हो, जो मैंने अभी आपको बताया पर्माकल्चर का ट्रेडिशनल जो खेती होती थी उससे कंपैरिजन करके, तो अगर आप एक फसल को बो रहे हो हर साल, तो कहीं ना कहीं फसल की उत्पादकता में भी कमी आएगी, मिट्टी की गुणवत्ता में भी कमी आएगी और कुल टोटल प्रोडक्शन में भी कमी आएगी। लेकिन अगर आप फसलों का विविधीकरण कर रहे हो, अलग-अलग फसल को जो है कि लगातार बो रहे हो, परिवर्तन दिखा रहे हो, तो कहीं ना कहीं उससे क्या होगा, बेहतर मानी जाएगी, पारितंत्र के अनुकूल होगी ये पद्धति। और सिंब आधिक्य, सिंब आधिक्य का मतलब होता है दलहनी जो फसलें होती हैं उनमें जो है कि मजबूती आती है। टेंसियोमीटर का प्रयोग किया जा सकता है, सिंचाई से संबंधित है। और ऊर्ध्वाधर कृषि जो कि पहाड़ी क्षेत्रों में होती है, वर्टिकल कृषि, तो ये सभी जो है कि पारितंत्र अनुकूली पद्धति है। भारत को पंद्रह, यहाँ पे ध्यान देना, भारत को पंद्रह एग्रो क्लाइमेटिक प्रदेश में रीजन में और पंद्रह एग्रो इकोलॉजी रीजन में बांटा गया, मतलब बीस को। तो कई बार यह भी पूछ लेता है कि कृषि को कितने कृषि जलवायु प्रदेशों में बांटा गया, तो भाई पंद्रह कृषि जलवायु में, और कितने कृषि पारिस्थितिकी जोन में बांटा गया, तो बीस। तो अगर क्लाइमेटिक आता है एग्रो, मैं अगर ऐसे बताऊं आपको एग्रो क्लाइमेटिक जोन, तो आपको लिखना है बीस, सॉरी पंद्रह, ठीक है। और अगर आपको लिखना है एग्रो इकोलॉजिकल जोन तो आपको लिखना है बीस। तो बीस तो हो गए पारिस्थितिकी प्रदेश और पंद्रह हो गए आपके जलवायु प्रदेश, इनमें विभाजित किया गया। तो यहाँ इन शॉर्ट देखिए पंद्रह एग्रो क्लाइमेटिक रीजन और ट्वेंटी एग्रो इकोलॉजिकल रीजन, ये आपको पता रहना चाहिए। वहीं भारत को पुनः, यानी अब इसी में जो बीस आपके जो एग्रो इकोलॉजिकल जोन है ना, इसको पुनः जो है कि डिवाइड किया गया और उसके बाद साठ कृषि पारिस्थितिकी उपक्षेत्रों में विभाजित किया गया, यानी इन्हीं बीस को हमने साठ सेक्टर में बांट दिया, इसीलिए हम इसको उपक्षेत्र भी कहते हैं। क्लियर है, उपक्षेत्र इसीलिए कहा जा रहा है। अब देश का पहला कृषि विश्वविद्यालय कौन सा था? तो गोविंद वल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, जो स्थापित हुआ था उन्नीस सौ साठ में, तब वो यूपी में था, लेकिन जब सन दो हज़ार में उत्तराखंड अलग हो गया तो उत्तराखंड में एक छोटा सा शहर है पंतनगर, तो वहां पर इसकी स्थापना की गई, G B P A U, Govind Ballabh Pant agriculture university. तो इसका स्थापना सबसे पहले एक कृषि यूनिवर्सिटी है। अब आपको एक प्रश्न मैं देता हूं यहाँ पे कि उत्तर प्रदेश में कौन सा कृषि विश्वविद्यालय है जो बहुत ही प्रसिद्ध है और जो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है।
फिर आगे देखते हैं फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जो कि खाद्य एवं कृषि संगठन जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, उसके मानकों के अनुसार खाद्यान्नों को सुरक्षित भंडार के समय सापेक्षिक आर्द्रता 14% तक ही रहे, उससे ज़्यादा ना जाए। मतलब जो हम कोल्ड स्टोरेज में जो हम इसको स्टोर करते हैं खाद्यान्नों को, तो उसको सुरक्षित रखने के लिए जो आर्द्रता की जरूरत होती है वो कितनी होनी चाहिए, 14% या उससे कम होनी चाहिए। उससे ज़्यादा अगर होगी तो खाद्यान्न सामग्री खराब होने लगेगी। फिर आगे देखते हैं कृषि में युग्म पैदावार क्या होता है। यह भी कई बार प्रश्न पूछा जाता है, जैसे कई बार आपसे मिश्रित खेती के बारे में पूछ लिया जाता है और डबल क्रॉपिंग के बारे में पूछा जाता है, जिसको हम युग्म पैदावार कहते हैं। तो जो डबल क्रॉपिंग है, इसका जो आशय होता है कि एक फसल वर्ष के अंतर्गत एक ही भूमि पर दो या दो से अधिक फसल अगर आप उगाते हो तो इसे हम डबल क्रॉपिंग पैटर्न कहते हैं। वहीं अगर हम मिश्रित कृषि की बात करें तो फसल उत्पादन या यूं कहूं कि कृषि के साथ साथ अगर आप पशुपालन भी करते हो तो मिश्रित कृषि कहते हैं। और इससे क्या होता है, कृषि कार्यों से फ्री रहने के समय, जब कृषि कार्य कंप्लीट हो जाते हैं, शुरू के एक आध महीने बुआई के समय खूब काम रहता है, उसके बाद दो तीन महीने आप फ्री रहते हैं, तो ऐसे में किसान पशुपालन के माध्यम से भी अपनी आय को सृजित कर सकता है और अपनी आय में वृद्धि कर सकता है। ऐसी एक समानांतर फसल एक टर्म्स आती है कि जब दो भिन्न विकास प्रवृत्ति वाली फसलें शामिल होती हैं और इनमें प्रतिस्पर्धा शून्य या नगण्य हो जाती है। मतलब दो ऐसी भिन्न प्रवृत्ति की फसलें जिनका प्रोडक्शन अलग-अलग है, लेकिन जब हम उसे एक ही साथ एक ही खेत में बोते हैं तो उससे प्रतिस्पर्धा समाप्त हो जाती है। यानी गेहूं की अगर हम खेती करें और गेहूं के साथ अगर हम सरसों की खेती कर देते हैं तो सरसों अपना काम कर रही है और गेहूं अपना काम कर रही है, दोनों के पैदा होने पे एक दूसरे पे कोई असर नहीं आता है। इसी तरीके से धान के खेतों में अक्सर आप देखोगे ढैंचे का भी खेती की जाती है, ढैंचे की लकड़ी तैयार होती है जो किसी न किसी काम आती है, और अदरवाइज आप घरेलू काम भी कर सकते हो उसको चूल्हे पे खाना बनाने के लिए। तो ढैंचा, और ढैंचा सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, नाइट्रोजन की प्राप्ति के लिए। तो धान के साथ अगर आप ढैंचे की खेती कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आपको कृषि का प्रोडक्शन भी अधिक मिल रहा है। और इसी तरीके से जो पारंपरिक कृषि होती है, पारंपरिक खेती के आधुनिक वैज्ञानिक खेती में रूपांतर में हरित क्रांति की तकनीक महत्वपूर्ण रही, क्योंकि जो पारंपरिक खेती हुआ करती थी वो आपकी रसायनों पे होती थी, कीटनाशकों पे होती थी, एक फसल पे होती थी, बहु फसली नहीं होती थी, और कहीं ना कहीं, अ, कह सकते हो कि एक धान्य पद्धति पर चलती थी। लेकिन हरित क्रांति के द्वारा इसमें बहुत सारे महत्वपूर्ण परिवर्तन किए और हरित क्रांति के लाभ में सामाजिक और पर्यावरणीय क्षति शामिल नहीं की जाती है, क्योंकि जब हम हरित क्रांति के लाभ की बात करते हैं तो इसमें हम ये देखते हैं कि आर्थिक स्तर पे क्या फायदा हुआ या इन स्तर पे, लेकिन उससे जो सामाजिक गैप आया, सामाजिक असमानता पैदा हुई। अब जैसे पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी यूपी, जिसमें मेरठ, शामली, बागपत, मुजफ्फरनगर, गाजियाबाद, यहाँ पर तो प्रोडक्शन बढ़ गया, लेकिन यूपी के दूसरे हिस्से में प्रोडक्शन नहीं बढ़ा, पूर्वांचल वही सूखा रह गया, भारत के दूसरे राज्यों में भी कोई असर नहीं पड़ा, मतलब नकारात्मक वृद्धि हुई। और पर्यावरण पर जो क्षति हुई, क्योंकि हरित क्रांति आपके प्रोडक्शन के मामले में तो बेहतर मानी जा सकती है, लेकिन पर्यावरण के मामले में कभी बेहतर नहीं मानी जाएगी, क्योंकि हैवी प्रोडक्शन के लिए, अधिक मात्रा में प्रोडक्शन के लिए अधिक मात्रा में रसायनों की प्रयोग किया गया, अधिक मात्रा में कीटनाशक प्रयोग किया गया, अधिक मात्रा में जल का दोहन किया गया और बड़े बड़े कुएं खोदे गए, जिससे मृदा का जो जल स्तर था, भौम जल स्तर, वो नीचे गिर गया। It means कि नीचे घटता चला गया। तो मैं कह सकता हूं कि हरित क्रांति में पर्यावरणीय क्षति अगर आप शामिल कर दोगे तो फिर हरित क्रांति फेल हो जाएगी। लेकिन इसको फेल होने से बचाने के लिए केवल प्रोडक्शन पर फोकस किया गया, इसकी पर्यावरणीय क्षति पर फोकस नहीं किया गया। और अब आप लोग पढ़ते भी होंगे कि पंजाब और हरियाणा जैसे क्षेत्रों में आप देखोगे कि वहां की मृदा अम्लीय होती जा रही है, सिंचाई इतनी अधिक हुई है कि वहां की मिट्टी के पोषक तत्व गिरते जा रहे हैं। अब पंजाब हरियाणा का वो स्कोर बोर्ड नहीं रह गया जो पूरे राज्य, पूरे भारत में राज्यों की श्रेणी में पहले नंबर पे आते थे। अब वहां से उनका ये टैग हट रहा है क्योंकि अब प्रोडक्शन घट रहा है, प्रोडक्टिविटी घट रही है उनकी। तो ये चीजें हैं वहां पर, ये समस्याएं दिख रही हैं। वहीं अगर हम कुछ आंकड़ों की बात करें तो कृषि गणना जो 2015-16 की जो लेटेस्ट है, अब आप ये मत कहिएगा कि सर 2023-24 की क्यों नहीं है, इसकी हर 5 से 6 साल पे कृषि गणना होती है। तो अभी जो लेटेस्ट है, आप सरकारी रिपोर्ट पर भी देखोगे गवर्नमेंट वेबसाइट पे, तो 15-16 का ही आंकड़ा है। उसके अनुसार भारत में चालू जोतों का सबसे बड़ा जो आकार है वो राजस्थान के पास है, बीस पॉइंट सतासी मिलियन हेक्टेयर। तो ये चालू जोत जो होती है, मतलब जिसका हम खुदाई वगैरह करते हैं, जिस पे हम कृषि करते हैं, तो उसका जो सबसे बड़ा जो आंकड़ा है वो किसमें, राजस्थान के पास है। वहीं जबकि क्रियाशील जोतों जो कि ऑपरेशनल होल्डिंग में सर्वाधिक जोतों की संख्या तेईस पॉइंट बयासी मिलियन, ये आपके यूपी के अंतर्गत आती है। अब आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार, अभी तो यही लेटेस्ट हमारी आर्थिक समीक्षा है, इसलिए मैंने लगातार नोट्स को अपडेट भी किया है। और इसमें खाद्यान्न के सकल क्षेत्र में से लगभग 35.55% भाग पर केवल चावल की कृषि होती है, इसीलिए भारत हमारी सबसे, भारत में चावल की कृषि सबसे अधिक की जाती है, या यूं कहूं कि सभी खेती में सबसे अधिक खेती चावल की होती है। अब मान लेते हैं कि हमारे भारत में जितनी भी भूमि है उसमें से कुछ भूमि को अगर हम 100% मानते हैं, कुछ भूमि को, और जो कि कृषि योग्य जिस पे केवल खाद्यान्न यानी खेती होती है, तो इसके 35% हिस्से पर, कितने हिस्से पे, 35% हिस्से पे केवल और केवल चावल की खेती होती है, बाकी पर आपका गन्ना, गेहूं, सरसों, चना, मूंग, उड़द जो भी है वो होती है। तो ये एक बहुत बड़ी बात है, समीक्षा खुद कह रही है, आर्थिक समीक्षा, कि चावल की कृषि सबसे अधिक होती है। वहीं अगर हम देखें कि हरी खाद वाली फसलों में से किसमें नाइट्रोजन की मात्रा सर्वाधिक होती है। अब देखिए सबसे बड़ी बात कि नाइट्रोजन हमारे वायुमंडल में कितनी है दोस्तों, लगभग 78% है, लेकिन हमारे पौधों के लिए जो नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है सबसे अधिक, वो डायरेक्ट जो है कि वायुमंडल से ग्रहण नहीं करते। जैसे पौधे जब अपना भोजन बनाते हैं तो CO2 को डायरेक्ट ग्रहण कर लेते हैं, सनलाइट को डायरेक्ट ग्रहण कर लेते हैं, लेकिन नाइट्रोजन को डायरेक्टली जो है कि वो रिसीव नहीं कर पाते, अवशोषित नहीं कर पाते, इसीलिए वो उसे प्राप्त करते हैं नाइट्रेट की फॉर्म में। किस फॉर्म में प्राप्त करते हैं? नाइट्रेट की फॉर्म में वो उसे प्राप्त करते हैं। और नाइट्रेट की फॉर्म में कन्वर्ट होने के लिए बहुत सारी प्रक्रियाओं से उसे गुजरना पड़ता है। कुछ जीवाणुओं की, कुछ कवक की मदद करनी पड़ती है, राइजोबियम हो गया और जैसे कि क्या कहते हैं उसको, एजोला हो गया, माइकोराइजा हो गया, बहुत अलग अलग पद्धति होती है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि नाइट्रोजन की मात्रा सर्वाधिक किसमें पाई जाती है, तो बोड़ा में पाई जाती है, जिसको हम लोग लोबिया भी कहते हैं, जो पतली पतली फली टाइप की होती है, जिसकी सब्जी भी बनती है और सब्जियां घरों में खाई जाती हैं। अगर हम देखें प्रतिशत के आधार पे कि नाइट्रोजन मात्रा के आधार पे, तो लोबिया से जो है कि 0.49 प्रतिशत प्राप्त होता है, ढैंचा सेकंड नंबर पे आता है, जीरो सॉरी सेकंड नंबर पे सनई आएगा, ठीक है, ये इस तरीके से ही लिखा हुआ था, ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, ये थर्ड हो गया, ये फोर्थ हो गया, क्योंकि लोबिया जो है कि फर्स्ट पोजीशन पे 0.49, सनई 0.43 प्रतिशत, ढैंचा 0.42 प्रतिशत, ग्वार 0.34 प्रतिशत। तो ये चार प्रकार से जो है कि है जो कि नाइट्रोजन मात्रा पे आधारित होती है। अब अकॉर्डिंग टू 2022 के आंकड़े के अनुसार कि वार्षिक पुनर्भरण योग्य जो भौम जल संसाधन वो किसमें है सर्वाधिक, तो उत्तर प्रदेश में है लगभग इकहत्तर पॉइंट फोर्टी फाइव बी सी एम, ठीक है, ये क्यूबिक मीटर की जो हाइट होती है। तो वार्षिक पुनर्भरण जो योग्य भौम जल है, मतलब भौम जल की जो मात्रा है वो सबसे अधिक कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश में। ये आंकड़ा है 2022 का। और उसी तरीके से एक और प्रश्न बनता है कि जो ठेकेदारी कृषि होती है या संविदा कृषि होती है या कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग होती है, इसमें अग्रणी राज्य कौन सा है, पंजाब है। अब यहाँ पर संविदा कृषि मजदूरों के साथ नहीं होती है, मतलब मान लीजिए कोई बड़ी-बड़ी कंपनी है, हल्दीराम की कंपनी है, और हल्दीराम की कंपनी को बर्गर बनाने के लिए जो मैदा चाहिए वो चावल का होता है और अच्छे क्वालिटी का चावल चाहिए। तो उसने क्या किया, पंजाब से ऑर्डर लिया कि भाई ऐसा है, मुझे हर साल या हर महीने मुझे इतने क्विंटल चावल चाहिए क्योंकि मेरे पूरे भारत में आउटलेट है और मुझे बर्गर बनाने होते हैं। ये मैकडी वालों ने कह दिया, मैकडी वालों के लिए है। या फिर हल्दीराम की अगर हम बात करें तो हल्दीराम को छोले भटूरे जैसे उसके फेमस हैं या कोई और भी चीज़ें, तो उसके लिए जो हमें रॉ मटेरियल चाहिए वो अपने इन राज्यों से समझौता कर लेते हैं, कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं कि भाई आप हमारे लिए खेती करो, इतना प्रोडक्शन होगा आप हमें दीजिएगा, उसका जितना भी खर्चा होगा वो कंपनी खुद उठाती है। नुकसान भी कंपनी को ही उठाना पड़ता है, क्योंकि नुकसान प्रकृति के तौर पे मान लीजिए बाढ़ आ गई, सूखा पड़ गया या ओले गिर गया, फसल नुकसान हो गई, तो इसमें किसान की तो कोई गलती नहीं है। तो इसका पूरा का पूरा जिम्मे, हालांकि कंपनी की भी गलती नहीं है, कंपनी थोड़े कह रही है कि ओस पड़ जाए, पाला पड़ जाए, लेकिन वो पहले ही एग्रीमेंट में डील हो जाता है, क्योंकि कंपनी अपने नुकसान को उठा पाएगी, क्योंकि बहुत बड़े स्तर पे जो है कि अगर नुकसान हो गया तो भी उठा लेगी, क्योंकि वो अरबों करोड़ों की कंपनी होती है। लेकिन एक किसान बेचारा जिसको उसी चीज़ पे वो आश्रित था और ऐसे में उसका नुकसान हो गया तो वो कहाँ जाएगा, वो अपने खर्चे नहीं उठा पाएगा उस चीज़ से, वो उसका नुकसान नहीं उठा पाएगा। तो इस मामले में पंजाब हमारा अग्रणी राज्य है जो लगातार कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग बड़ी-बड़ी कंपनियों से करता है। अब एक वर्ड आता है ग्रीन फार्मिंग। हरित क्रांति अलग होता है और हरित खेती की मैं यहाँ पर बात करूंगा। तो ग्रीन फार्मिंग जिसे हम कहते हैं, जैसे अगर आप देखेंगे कि समेकित कीट प्रबंधन इसमें किया जाता है, जो कीटों का प्रबंधन करना होता है वो समेकित स्तर पे, फिर चाहे वो जीवाणु की बीमारी हो, चाहे वो कीटाणु की बीमारी हो या वायरस की हो, किसी प्रकार से कीटों का मैनेजमेंट करना।
समेकित पोषक पदार्थ आपूर्ति, जो भी पोषक पदार्थ हमें चाहिए होते हैं भोज-, भोजन में, वो सारे के सारे किसी प्रकार से पौधों में पहुंचे, मृदा में पहुंचे, इसके लिए आपूर्ति करना। और समेकित प्राकृतिक संसाधन का प्रबंधन, नेचुरल रिसोर्सेज को आपको बचाना है। नेचुरल रिसोर्सेज में जैसे वाटर हो गया, उसका कंजर्वेशन करना है, बहुत अधिक सिंचाई करके मिट्टी का क्षरण मत करो, मिट्टी का अपरदन मत करो, मृदा अपरदन को बचाना है, मिट्टी की पोषक तत्वों को बचाना है। ग्लोबल स्तर पे या वैस-, वायुमंडल के स्तर पे हमें पर्यावरण को भी बचाना है, कोई ऐसी फसल नहीं लगानी है जिसकी वजह से नुकसानदेह वायुमंडल क्रिएट हो, तो ये सभी चीज़ों को हमें बचाना होता है। हालांकि इसे संरक्षित कृषि ही कहते हैं और इसका प्रतिपादन डॉक्टर स्वामीनाथन जी ने किया था। इन्होंने हरित क्रांति का भी जो है कि प्रतिपादन किया, यानी इसके फादर ऑफ हरित क्रांति कहलाते, ठीक है, ग्रीन रिवोल्यूशन। और उसी समय इन्होंने हरित खेती का भी एक टर्म्स यूज किया था। भारतीय कृषि पर वैश्वीकरण का क्या प्रभाव पड़ता है, ग्लोबलाइजेशन का क्या प्रभाव पड़ता है? तो पहली चीज, जो ग्लोबलाइजेशन होता है यानी कि वैश्विक खेती होती है, भारत को लगातार आदेश ऑर्डर मिलते हैं कंपनी को, खेतों को कि भाई हमें नकदी फसल चाहिए, तो नकदी फसलों पर बल दिया जाने लगा, क्योंकि भारत में जितना मन से दाल चावल रोटी सब्जी खाया जाता है वो फॉरेन के किसी कंट्रीज में ज़्यादातर नहीं खाया जाता। आपके एशियाई देशों में तो खा सकते हैं, आप बगल में आप दक्षिण कोरिया की मूवीज देखो, वेब सीरीज देखो, उसमें वो पता नहीं यार कि क्या खाते हैं भाई, रोटी दिखती नहीं है, दाल दिखती नहीं है, वही मोमोज और आपके चाउमीन, नूडल्स, पोंगमा, पता नहीं क्या खाते हैं, मुझे तो पता ही नहीं चलता दोस्तों। मैं मूवी देखता हूँ लेकिन मुझे नहीं पता वो क्या खाते हैं, लेकिन इतना पता ही वो नकदी फसलों से होता है, चाय, कॉफ़ी, बीन्स, इन सब की खेती होती है। और साथ ही साथ जब ऐसी स्थिति आई तो ग्लोबलाइजेशन की वजह से प्रोडक्शन तो बढ़ा, लेकिन आय की असमानता में भी वृद्धि हुई, क्योंकि जो बड़े किसान थे जिनके पास एकड़ एकड़ में जमीन थी, बड़े बड़े हेक्टेयर में जमीन थी, उनको तो प्रॉफिट हुआ, लेकिन छोटे छोटे जो किसान थे वो अपनी जीविका ही चलाने में बिजी रह गए, वो अपने लिए खाद्यान्न सामग्री ही पैदा करने में रह गए, वो बड़े स्तर पे जो है किसानों से कंपैरिजन नहीं कर पाए। और आर्थिक सहायता में भी कटौती करने लगी सरकार, जो सब्सिडी देती थी उसमें कटौती हुई, और सब्सिडी की कटौती का नुकसान सबसे अधिक छोटे स्तर के किसानों को हुआ। अब यहाँ पे एक और पॉइंट चलता है, यानी कि प्रोग्राम सीड विलेज कॉन्सेप्ट, बीज ग्राम संकल्पना क्या होती है। तो देखिए, एक ऐसा गांव तैयार किया जाता है जहां पर बीजों की खेती होती है, यानी कि बीजों को तैयार किया जाता है, हाई क्वालिटी के बीज होते हैं, और उसे आपस में जो समुदाय होता है, जो ग्रुप होता है, उनके ही बीच में बांट दिया जाता है। जैसे एक समान विचारों वाले किसानों को स्वयं सहायता समूह यानी कि सेल्फ, सेल्फ हेल्प ग्रुप के माध्यम से अगर हम बात करें, इनके माध्यम से हम एक साथ उन सभी को प्रशिक्षण देते हैं और जिससे पसंदीदा फसलों के बीजों को उत्पादित कर स्वयं एवं साथी किसानों के बीज आवश्यकताओं को सस्ती दर पर और उचित समय पर पूरा कर सके। अब मान लीजिए कि एक छोटा सा गांव था, वहां के 10 किसान थे। 10 किसानों ने कहा कि इस बार हम लोग हाइब्रिड क्वालिटी के जो है कि बैंगन की खेती करेंगे। किसकी खेती करेंगे? बैंगन की। अब उन्हें सेल्फ हेल्प ग्रुप के द्वारा ट्रेनिंग दी जा रही है, किसी एक दो किसानों को, सबको तो नहीं देंगे, एक दो किसानों को, और उनके द्वारा जो पसंदीदा फल है कि हम बैंगन की खेती करेंगे, और सभी किसान सहमत हैं कि हमें इस बार बैंगन की खेती करनी है क्योंकि इस पे जो है कि पैसा अच्छा मिलेगा। या टमाटर की खेती कह दीजिए, क्योंकि अस्सी रुपये किलो टमाटर बिके थे तो किसानों को लगता है कि भाई इससे प्रॉफिट होगा। तो ऐसे में हम पसंदीदा फसलों के बीज उत्पादित करते हैं और वो खुद भी और साथ ही साथ जो उनके साथी किसान हैं, सात आठ किसान, उनको भी बीज की आवश्यकता को सस्ती दर पे उचित समय पे प्रोवाइड किया जाएगा। अब यहाँ पर एक और टर्म्स आती है कि आपसे पूछा जाता है कि सीमांत कृषि भूमि जोत कितनी होती है, छोटी जोत किसे कहते हैं, मध्यम जोत किसे कहते हैं, बड़ी जोत किसे कहते हैं। तो देखिए सीमांत का मतलब होता है सीमा का अंत हो जाना, अर्थात जिसके पास खेती ही ना होना, यानी कि बहुत ही कम होना। तो मान सकते हो कि एक हेक्टेयर से कम, चाहे फिर वो एक बिस्सा हो, दो बिस्सा हो, पांच बिस्सा हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। एक हेक्टेयर से अगर पूरी की पूरी खेती हो रही है एक हेक्टेयर से कम, तो उसे हम सीमांत कृषि भूमि जोत कहते हैं। अगर छोटी जोत की बात करें तो एक से दो हेक्टेयर के बीच में अगर है तो वो छोटी जोत हो गई, दो से दस हेक्टेयर के बीच में है तो मध्यम जोत, और दस हेक्टेयर से अधिक है कितना भी हो वो बड़ी जोत कहलाती है, यानी कि बड़ी जोत। जोत का मतलब होता है यहाँ पे खेती। चलिए आगे देख लेते हैं हम। अब यहाँ पर एक अगला पॉइंट है कि कौन-कौन सी पद्धति संरक्षित कृषि में आते हैं। अगर आप कोई ऐसी पद्धति अपनाते हो जिससे कृषि का संरक्षण होता है, कृषि संधारणीय होती है, सस्टेनेबल होती है और प्रोडक्शन अच्छा करती है, तो उसमें कौन-कौन सी पद्धति आती है। पहली तो होती है जीरो टिलेज या न्यूनतम जोत अपनाना। अगर आप न्यूनतम जोत अपनाकर कृषि कर रहे हो तो कहीं ना कहीं वो संरक्षित कृषि के तौर पे मानी जाती है। और जो फसल अवशिष्ट होता है, यानी कि जिसे हम मल्चिंग कहते हैं, अगर आप इसका भी उपयोग कर ले रहे हो खेतों में उर्वरा शक्ति के लिए, नमी धारण करने के लिए, तो भी इसे संरक्षित कृषि कहा जाता है। और अगर आप फसल एक पैटर्न से हटके विविधीकरण की ओर चल रहे हो, कई सारी फसलों को एक साथ आप लगा रहे हो अलग-अलग साल में, तो ये भी संरक्षित कृषि में आता है। और अगर आप फसल चक्र को अपना रहे हो तो ये भी इसी के अंतर्गत आता है। तो ये चार पद्धतियां हैं मुख्यतः, हालांकि और भी पद्धतियां हैं, लेकिन ये वो चार पद्धतियां हैं जो कृषि को संरक्षित करती हैं। अब इन चार पॉइंट से आपको समझ में आएगा कि और भी ऐसी कोई पद्धति होगी तो उसे भी हम संरक्षित कृषि में ही रखेंगे। वहीं हम देखें कि कृषि की गणना जो 2015-16 के अकॉर्डिंग लघु एवं सीमांत किसान कुल किसानों का लगभग छियासी प्रतिशत है। मान लीजिए कि हमारे भारत में जितनी भी आबादी है उसमें से कुछ किसान हैं, कुछ रोजगार वाले हैं, कुछ स्टार्टअप वाले हैं, कुछ बिजनेस माइंड हैं, कुछ गवर्नमेंट सेक्टर में हैं, कुछ बेरोजगार हैं, कुछ कुछ भी नहीं कर रहे हैं। तो उसमें जितने भी किसान हैं, चाहे फिर वो किसान पुरुष हो या महिला, किसान का मतलब किसान होता है, ये नहीं कि आप महिला के लिए अलग वर्ड यूज करोगे। हाँ, इतना हो सकता है कि मेल फार्मर्स और फीमेल फार्मर्स, इतना हो सकता है। तो किसान के लिए अलग वर्ड यूज नहीं होता है, किसान में पुरुष और महिला दोनों आते हैं। तो मान लेते हैं कि हमारे यहाँ सौ प्रतिशत कोई किसान की श्रेणी है, तो इसमें लगभग छियासी प्रतिशत जो किसान है वो लघु और सीमांत किसान है, यानी कि कम भूमि पर जो खेती करते हैं। जबकि वे केवल और केवल सैंतालीस पॉइंट थ्री प्रतिशत फसल क्षेत्रों के मालिक हैं। यानी कि वो किसान तो ज़्यादा हैं, लेकिन अगर भूमि की बात करें तो उनके पास केवल और केवल सतासी प्रतिशत ही भूमि, सैंतालीस प्रतिशत ही भूमि है खेती करने के लिए, यानी उनके पास भूमि भी कम है। और राज्यवार अगर हम बात करें तो कृषकों की कुल जनसंख्या के आधार पर महाराष्ट्र थर्ड नंबर पर आता है। ध्यान देना कि राज्यवार अगर हम कृषकों की कुल जनसंख्या के आधार पर बात करें तो महाराष्ट्र थर्ड नंबर पर आता है। फिर वहीं पे और राज्यवार कुल जोती गई जो भूमि होती है उसके आधार पर राजस्थान फर्स्ट नंबर पे आता है कि जहां पर सबसे अधिक भूमि की जुताई होती है। और अब हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक पे, अगले चैप्टर पे, हरित क्रांति। और हरित क्रांति को पढ़ने से पहले जो छोटी-छोटी कुछ क्रांतियां हैं उनको भी हम लोग जरा कवर करते हुए चलें। तो यहाँ पर हम हरित क्रांतियों से संबंधित जो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है इसको भी कलेक्ट करते हुए चलें। जैसे हरित क्रांति किससे संबंधित थी, तो ये दोस्तों खाद्य उत्पादन से संबंधित थी। किससे? खाद्य उत्पादन से संबंधित थी। वहीं सुनहरी क्रांति की बात करेंगे तो ये आपका फलों और सब्जी के उत्पादन से संबंधित है, गोल्डन क्रांति। क्लियर। और श्वेत क्रांति की बात करेंगे तो ये दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन से, लाल क्रांति मांस टमाटर उत्पादन से। देखिए मांस भी इसमें रहेगा और टमाटर भी रहेगा, क्योंकि मांस भी क्या होता है, लाल होता है मांसपेशियों की वजह से, और टमाटर भी। गोल क्रांति की बात करेंगे तो आलू उत्पादन जो है कि होता है, उसमें आलू का उत्पादन होता है। पीली क्रांति की बात करेंगे तो तिलहन का उत्पादन होता है। गुलाबी क्रांति में दोस्तों मांस का निर्यात किया जाता है, जबकि मांस के लिए उत्पादन करते समय लाल क्रांति का फॉलो करेंगे, लेकिन मांस का निर्यात करते समय आपको गुलाबी क्रांति, झींगा और प्याज का उत्पादन। काली क्रांति की बात करेंगे तो ये पेट्रोलियम उत्पादन से संबंधित है। आगे देखते हैं अब हम, अब यहाँ पर हम अगले पॉइंट की ओर चलते हैं कि हरित क्रांति किस पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई थी। तो तीसरी पंचवर्षीय योजना जो कि 1961 से 66 की थी और इसमें आई थी, यानी सातवें दशक में आप कह सकते हो। कौन से? सातवें दशक में, जिसमें आपको हरियाणा, पंजाब और पश्चिमी यूपी, इन तीन राज्यों में, मतलब यूपी के अंतर्गत पश्चिमी यूपी में सबसे अधिक जो है कि इसका इफेक्ट हुआ था, यानी कि प्रभावित हुई थी और पॉजिटिव यहाँ पे रिस्पॉन्स मिला हरियाणा और पंजाब में भी। अब यहाँ पर हम समझते हैं सदाबहार अथवा सदाबहार क्रांति, या जिसे हम लोग कहते हैं द्वितीय हरित क्रांति, ये किसके द्वारा शुरू की गई? तो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जी के द्वारा। हालांकि पहली हरित क्रांति भी इसके द्वारा शुरू की गई, मतलब इन्हीं के द्वारा, और दूसरी भी। और आपको एक अलग से इंफॉर्मेशन देता हूं कि इसी बार मैंने विजन आईएएस की जो मंथली मैगजीन अक्टूबर की चल रही है, जो हमारे चैनल पे चलाई जाती है, जिसे मैं खुद पर्सनली पढ़ाता हूँ, उसमें एम एस स्वामीनाथन जी के योगदान के बारे में पूरा डिटेल से आया है, क्योंकि अभी उनकी जो है कि डेथ हो गई, आकस्मिक जो है कि उनकी मृत्यु हो गई, हमारे बीच नहीं रहे अब, तो उनके बारे में पूरी जानकारी मैंने दी है, आप वहां से उसको जरूर देख लीजिएगा। वहां पर प्लेलिस्ट बनी हुई है अक्टूबर विजन आईएएस के नाम से, वहां पर आपको मिल जाएगा करंट अफेयर्स में।
तो अब यहाँ पर हम देखते हैं कि हरित क्रांति में क्या था दोस्तों, एक चीज और शुरू की गई थी जिसको हम हाई यील्डिंग सीड कहते हैं, यानी उच्च उत्पाद वैरायटी प्रोग्राम या उच्च उत्पादक बीजों का प्रयोग किया गया। यानी हम ऐसे बीजों का प्रयोग करेंगे जिससे प्रोडक्शन हमारा सबसे अधिक हो सके, यानी कम समय में या कम भूमि में, कम क्षेत्रफल में हम अधिक से अधिक उत्पादन कर सके। और यही वजह थी जिसकी वजह से अधिक से अधिक रसायन, अधिक से अधिक केमिकल, अधिक से अधिक पेस्टिसाइड का प्रयोग किया गया, जो कि मिट्टी की गुणवत्ता का क्षरण किया, मिट्टी में कह सकते हैं कि अम्लीयता बढ़ाई गई और मृदा का क्षरण भी हुआ इससे, और जल का दोहन भी किया गया, जो कि प्राकृतिक संसाधनों की एक हानि कहलाती है। क्लियर है ये बात। और यहाँ पर जो मैक्सिकन गेहूं था दोस्तों, मैक्सिकन कंपनी के द्वारा, क्योंकि आपके नॉर्मन बोरलॉग जी का जो जन्म था वो तो था आपके कनाडा में, लेकिन उनकी जो कार्यभूमि थी वो मैक्सिकन थी, मैक्सिको में, और उन्होंने मैक्सिकन गेहूं की एक वैरायटी को तैयार किया जो कि हाई यील्डेड थी, जो कि बहुत अधिक मात्रा में प्रोडक्शन देती थी, और इसी बीज का प्रयोग भारत में भी किया गया। तो हरित क्रांति में जो प्रयुक्त मुख्य पादप फसल थी वो थी आपकी मैक्सिकन गेहूं। और जो दूसरी हरित क्रांति है, जो द्वितीय हरित क्रांति शुरू की गई है, उसका उद्देश्य क्या है? तो हरित क्रांति से अछूते क्षेत्रों में बीज, पानी, उर्वरक, तकनीक विस्तार, यानी जो हरित क्रांति से बचे हुए जो क्षेत्र थे उसके अंतर्गत अगर आप देखोगे तो उन क्षेत्रों में भी अब बीजों का प्रयोग करके, पानी का प्रयोग करके, उर्वरक का, तकनीक का प्रयोग करके हम कहीं ना कहीं उन क्षेत्रों में भी जो है कि हम अब द्वितीय हरित क्रांति शुरू करके वहां पर भी फायदा करें, प्रोडक्शन करें। और पशुपालन, सामाजिक वानिकी और मत्स्य पालन के साथ साथ सस्य उत्पादन, सस्य उत्पादन का मतलब होता है कृषि करना, इनका समाकलन करना। पहले क्या था, हरित क्रांति जो पहली शुरू हुई थी उसमें केवल हम खेती पर फोकस कर रहे थे, लेकिन अब खेती के साथ पशुपालन पे भी फोकस कर रहे हैं, सामाजिक वानिकी पे भी फोकस कर रहे हैं और मछली पालन पे भी फोकस कर रहे हैं। तो हरित क्रांति की जो महत्वपूर्ण घटक है कि अगर आपको हरित क्रांति को सफल बनाना है तो उसमें कुछ महत्वपूर्ण घटक है जिनको आप शामिल करेंगे, जैसे उच्च उत्पादन किस्म के बीज जिसको हम लोग हाई यील्डिंग कह रहे हैं, ग्रामीण क्षेत्र पर विद्युतीकरण होना चाहिए, गांव-गांव तक बिजली पहुंचनी चाहिए, ग्रामीण सड़कें और विपणन, मतलब कि जो गांव में प्रोडक्शन होगा तो उस प्रोडक्शन को बाजार तक ले जाने के लिए अच्छी और बेहतर क्वालिटी की सड़कें होनी चाहिए और उस प्रोडक्शन को बाजार में ले जाके बेचने के लिए भी मार्केट होनी चाहिए, विपणन मंडी होनी चाहिए, ये सभी चीजें होंगी। और फिर आपका आता है अगला सिंचाई। सिंचाई की अगर सुविधा नहीं होगी तो आप किसी भी प्रकार से उस खेती को सफल नहीं कर सकते, हरित क्रांति को सफल नहीं कर सकते। तो सिंचाई, इसीलिए तो मैंने कहा कि हरित क्रांति में पर्यावरणीय क्षति को नहीं शामिल किया गया, क्योंकि उसमें जल का भी दोहन किया गया, मिट्टी का दोहन किया गया, पेस्टिसाइड डाले गए, बहुत सारा नुकसान हुआ, लेकिन कुल मिला के प्रोडक्शन अधिक हुआ, भारत खाद्यान्न में आत्मनिर्भर हुआ, भुखमरी और गरीबी को यहाँ पे दूर किया जा सका, कुपोषण की समस्या को दूर किया गया, तो ये बेहतर माना जाता है इसीलिए। अब इंद्रधनुषी क्रांति की बात करें तो इसका संबंध किससे, तो 28 जुलाई सन 2000 को केंद्र सरकार ने एक नई राष्ट्रीय कृषि नीति की घोषणा की और इसमें विभिन्न क्रांतियां शामिल की, जैसे कि श्वेत क्रांति, नीली क्रांति, लाल क्रांति, भूरी क्रांति, गोल्डन क्रांति, ये सभी इसमें शामिल की गई और इसी को इंद्रधनुषी क्रांति का नाम दिया गया। वहीं उर्वरक हेतु जो है कि जो क्रांति होती है वो कौन सी होती है दोस्तों? तो उर्वरक के लिए आपको भूरी क्रांति का टॉपिक मिलना चाहिए। कौन सी क्रांति? भूरी क्रांति, जो कि यहाँ पर नहीं लिखी गई थी, वो छूट गई थी। तो ये तो था आपका कृषि का चैप्टर। अब हम चलते हैं खाद्यान्न फसलों से संबंधित कुछ बेसिक जानकारी को कलेक्ट करेंगे, क्योंकि यहाँ से जो बार बार फसल पूछे जाते हैं, मतलब प्रश्न पूछे जाते हैं, फसल नहीं, तो उसे भी हम लोग समझते हैं। जैसे अब आते हैं हम खाद्यान्न फसलें। तो खाद्यान्न फसल दोस्तों तीन प्रकार की होती है। एक होती है आपकी रबी की फसल, एक होती है आपकी खरीफ की फसल और एक होती है आपकी जायद की फसल। ये तीनों फसलों के पैटर्न को समझना होता है। इनमें फसलों के बारे में मैं आपको देसी एग्जाम्पल देके आपको एकदम समझा दूंगा। पहली चीज, रबी की जो फसल होती है उसकी अक्टूबर नवंबर में बुआई की जाती है, तो और मार्च अप्रैल में काट लिया जाता है। अब जरा आप अपने आसपास के क्षेत्रों में देखो, अगर आप ग्रामीण पृष्ठभूमि में रहते हो, गांव में रहते हो या गांव से होकर आए हो शहरों में, तो आप याद करो कि आपने इस जाड़े के मौसम में जो अभी अक्टूबर नवंबर चल रहा है और मार्च अप्रैल में ऐसी उन फसलों की चीज़ें खाते थे, जैसे होली के समय आपने चिप्स खाए होंगे और पापड़ वगैरह बनते थे आलू की जो है कि, तो आलू की बुआई नवंबर, अक्टूबर नवंबर में की जाती थी और मार्च अप्रैल में जो है कि उसे काटा जाता था। वहीं आपने गेहूं की खेती देखी हो कि आसपास आपको गेहूं के खेत देखने को मिलेंगे, उसमें धीरे धीरे पीले पीले सरसों के फूल देखने को मिलेंगे, बहुत बढ़िया मस्त सुहाना सा गाना चलेगा। तो गेहूं और सरसों भी क्या हो गई, रबी की फसल हो गई। साथ ही साथ आप ठंडियों में इस समय सर्दी में आपको क्या मिलता है, गोभी मिलती है खाने को, पराठे मिलते हैं, गाजर मिलता है, गाजर का हलवा खाते हो आप लोग गरम गरम, मटर मिलते हैं, आलू मटर दम आलू बनाते हो, ये सारी चीजें जो खाते हो, चने के साग खाते हो, पालक सरसों, ये सारी चीजें। तो यही तो दोस्तों रबी की फसल है। जो आप डेली यूज कर रहे हो फसल को, उसको भी नहीं पहचान पा रहे हो तो फिर क्या फायदा। आप जो चीज खा रहे हो उसको पता तो करो कि कौन से सीजन में खा रहे हो। बचपन से खाते खाते बीस इक्कीस साल के हो गए। अगर आप लोग इस क्लास को देख रहे हो, RO का एग्जाम या पीसीएस के लिए आप देख रहे हो, तो नो डाउट आप इक्कीस साल की एज को क्वालिफाई कर चुके हो, ग्रेजुएशन पास हो आप। तो ऐसे में आप इतने समय से इन चीज़ों को खाते हुए आ रहे हो और आपको ये ना पता चले, तो ये रेगुलर बेस पे आपको याद करना होता है, मतलब समझना होता है। बहुत सारे स्टूडेंट मैं देखता हूँ रटते हैं, अरे भाई जो खा रहे हो उसके बारे में जानो। तो गेहूं, चना, जौ, मटर, सरसों, मसूर, आलू, ये सभी कौन सी फसलें हो गई, रबी फसल हो गई। ऐसे ही खरीफ की फसल देख लो, देख लो कौन सी ऐसी फसल है जो बारिश होने के समय, मानसून के समय बोई जाती है और अक्टूबर नवंबर में आपको आ जाती है। तो जून और जुलाई में इसकी बुआई की जाती है, अक्टूबर नवंबर में इसे काट लिया जाता है। स्पेशली धान की खेती वहीं होती है जहां पर पानी की आवश्यकता ज़्यादा होती है। और जब मानसून की जब वर्षा आती है उसकी वजह से आपके यूपी में, हरियाणा में, पंजाब में, बिहार में, पश्चिम बंगाल में चावल की खेती करनी शुरू कर दी जाती है। और यही वजह है कि तमिलनाडु में जब बारिश का पानी नहीं पहुंचता है मई जून में, तो वहाँ पे चावल की खेती कब होती है, जब लौटते हुए मानसून से वर्षा प्राप्त होती है अक्टूबर नवंबर में, जिसे retreat, retreat of the monsoon कहते हैं, तब वहाँ पे सर्दियों में चावल की खेती होती है।
अर्थात चावल की खेती के लिए क्या चाहिए होता है? कहीं ना कहीं बरसात का पानी चाहिए होता है, तो जून जुलाई में बरसात होती है तो उस समय बोया जाता है, अक्टूबर नवंबर में काट लिया जाता है। तो चावल, ज्वार, बाजरा, कपास, धान, मक्का, तिल, मूंगफली, ये सभी चीज़ें। अब जैसे इस समय आपको ठंडियों में गर्मा गर्म मूंगफली के ठेले दिख रहे होंगे कि मूंगफली आप खरीद के खा रहे होंगे, या कहीं पे लोग जो है कि ज़मीन पे गर्म भट्टी लगा के मूंगफली को गर्म करके बेच रहे होंगे। वो कैसे बेच ले रहे हैं? क्या मूंगफली कल बोई थी? उन्होंने मई जून में बोई होगी और अब जाके नवंबर दिसंबर में आपको गरम गरम मूंगफली खाने को मिल रही है। प्रोटीन का बहुत अच्छा स्रोत होता है। तो ये भी तो इस समय आ रही है मार्केट में, इसका मतलब इसकी बुआई खरीफ के समय हो गई। फिर वहीं पे एक जायद फसल होती है जो सामान्यतः ऐसे समय होता है जब मार्च अप्रैल में मई में बारिश मतलब कि गर्मी बहुत अधिक पड़ती है और हमारे बॉडी में पानी की कमी होती है, तो ऐसी फसलों को हम खाते हैं जो हमारे बॉडी में पानी की मात्रा को भरपूर करती है। जैसे खीरा हो गया, ककड़ी हो गया, तरबूज हो गया, खरबूज हो गया, लीची हो गई, ऐसे फल ही तो आप खाते हो। तो इसमें आपका तरबूज, खरबूज, ककड़ी, खीरा, भिंडी, ये प्रमुख फसलें होती हैं जो ग्रीष्मकालीन फसल के नाम से जानी जाती हैं। मार्च से जून के बीच में ये मिलती हैं। अब गेहूं की खेती हेतु दशाएं, अब हम अलग-अलग जो है कि पॉइंट पे चलेंगे अलग-अलग फसलों के लिए, जहां से प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं तो उसके बारे में कंप्लीटली आपको नॉलेज होनी चाहिए। अब जैसे गेहूं की अगर आपको खेती करनी है अक्टूबर नवंबर में, तो आपको क्या लगता है इस समय टेम्परेचर ज़्यादा होता है कम होता है? भाई अगर टेम्परेचर ज़्यादा होता तो ठंडी हमें लगती नहीं, तो इसीलिए गेहूं की जब खेती होती है तो टेम्परेचर कम रहता है, इसलिए 10 डिग्री से लेकर 25 डिग्री तक, और जबकि गर्मी में 40 डिग्री तक टेम्परेचर चला जाता है। जाड़े में 20, 12, 15, 18, 19 ऐसी टेम्परेचर रहता है। और क्या जाड़े में वर्षा ज़्यादा होती है? हम कहते हैं नहीं, जाड़े में वर्षा ज़्यादा नहीं होती है। तो 50 से 75 सेंटीमीटर की वार्षिक वर्षा चाहिए होती है, अर्थात कि मध्यम तापमान और मध्यम वर्षा, ये गेहूं के लिए सबसे इंपॉर्टेंट दशा है। अब बहुत सारे लोग इसी में रटते रहेंगे कि सर टेम्परेचर नहीं याद हो रहा है, टेम्परेचर नहीं याद हो रहा है, कितना टेम्परेचर चाहिए, कितनी बारिश चाहिए। अरे भाई एक एवरेज दिमाग लगाओ अपना, कॉमन सेंस। जाड़े में ना तो बारिश होती है ना जो है, अगर जाड़े में बारिश हो जाए तो आप लोग चार चार रजाई ओढ़ के सोओगे फिर भी नहीं नींद आएगी, क्योंकि ठंडी नहीं भागेगी। रूम में ब्लोअर चलाओगे, हीटर चलाओगे तो बारिश नहीं होती है। और जब देखोगे दिसंबर के बाद जनवरी में जब बारिश होती है तो कैसे न्यू ईयर में सब सिकुड़ते हुए घूमते हैं सारे कपल, है ना। तो ये चीज़ें आपको आसपास सब दिखता है, लेकिन आप उसे सब्जेक्ट से कनेक्ट करना जब सीख जाएंगे, और यही चीज़ मैं आपको सिखाना चाहता हूँ अपने चैनल के माध्यम से, अपने वीडियोस के माध्यम से, तो आपको बहुत सारी चीज़ें रटनी नहीं पड़ेगी, ईजिली आपको समझ में आएगी। नकदी फसल की बात करें, नकदी फसल का मतलब होता है दोस्तों एक ऐसी फसल जिसको मुख्य रूप से खाद्यान्न के रूप में यूज नहीं करते हैं, बल्कि उसे हम बेचकर पैसा ज़्यादा कमाते हैं। आप जब एमएसपी का रेट देखते हो तो एमएसपी में गेहूं का रेट ज़्यादा होता है या मूंगफली, तिल और अरहर का ज़्यादा होता है? तो आप कहोगे सर तिल का ज़्यादा होता है, मूंगफली का ज़्यादा होता है, जूट का ज़्यादा होता है, जबकि गेहूं और धान का क्या होता है, इक्कीस सौ, दो हज़ार, बाईस सौ रुपये एमएसपी होता है, क्योंकि ये खाद्यान्न फसल है, इसको खाना जरूरी है। और जो खाने की चीज़ होती है, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत की चीज़ होती है, हर घर में आपको रोटी और चावल मिलेगा। और अगर रोटी चावल की कीमत बहुत अधिक होगी तो नो डाउट हर घर की थाली से वो निकल जाएगा।
कोई नहीं खा पाएगा फिर उसे, बहुत महंगी हो जाएगी, इसीलिए उसको सस्ता करके रखा जाता है। तो नकदी फसलें वो होती हैं जहाँ से हमें कम जो है मतलब कि अधिक से अधिक पेमेंट मिलता है या अधिक से अधिक हमें जो है कि मिलता है खाने को, मतलब पैसा अधिक मिलता है। तो जैसे गन्ना देख लो, कपास, जूट, मूंगफली, तंबाकू, तिलहन, केला। अब आप केला भी खाते हो, गन्ना भी खाते हो, तंबाकू भी खाते हो और मूंगफली भी खाते हो, लेकिन कपास, जूट ये तो नहीं खाते हो, तिलहन भी खाते हो। तो इस तरीके से नकदी फसलें इन्हें कहा जाता है। और ऐसे में अब जो प्रश्न आपसे बनेंगे ना, वो देखो, मैं एकदम बहुत मक्खन प्रश्न बता रहा हूँ। आर्थिक समीक्षा जो लेटेस्ट आई है 2022-23 के अकॉर्डिंग, गेहूं का सबसे अधिक उत्पादन कौन करता है, उत्पादक कौन है, प्रोडक्शन कौन करता है सबसे अधिक? तो यूपी, हमारा यूपी तो पहले से ही है, हालांकि टोटल खाद्यान्न में भी पहले नंबर पे है, लेकिन धान में नहीं है। और दूसरे नंबर पे एमपी और तीसरे नंबर पे पंजाब होगा। अब देखिए ऐसे आंकड़े वाले प्रश्न भी आएंगे जो आपको रटने ही पड़ेंगे, नहीं तो आपका फिर काम नहीं बनेगा। तो आपको रटने पड़ेंगे यहीं पे, और क्लास में ही आपको साथ के साथ रट के तैयार कर लेना है। तो आर्थिक समीक्षा जो 2022-23 कहती है कि यूपी में सबसे अधिक गेहूं की खेती होती है, फिर उसके बाद एमपी, फिर तीसरे नंबर पे पंजाब आता है। धान की कुछ प्रमुख प्रजातियां हैं जिसके बारे में पूछा जाता है, हालांकि और भी प्रजातियां हैं, लेकिन अभी यहाँ पे जो लिखी वही पढ़िए। माही सुगंधा, आभा, आदित्य, गजपति, गरिमा, उन्नत पूसा, Basmati, Geetanjali, Deepti, P N R five four six, Ambika, Akashi इत्यादि। जया और पद्मा भी जो है कि इसके अंतर्गत आती है। ये जया और सुषमा वाला नहीं कि निरमा पाउडर का है, ये जया और पद्मा की बात हो रही है। और यहीं पर इकोनॉमिक सर्वे 2022-23 के अनुसार यूपी में प्रथम स्थान किस किस का है? तो गेहूं जो है कि सबसे अधिक होता है, गन्ना सबसे अधिक होता है, और तो और अब चीनी का भी सबसे अधिक प्रोडक्शन होने लगा। पहले हम चीनी को पढ़ते थे महाराष्ट्र में, लेकिन अब इस साल 22-23 के सर्वे में बताया गया कि यूपी ने महाराष्ट्र को पछाड़ दिया है और नंबर एक बन चुकी चीनी प्रोडक्शन में। गेहूं की उत्पादकता बढ़ाने हेतु बौनी प्रजातियों का विकास किया गया, जिसमें लर्मा रोजो, सोनोरो 63, सोनोरा सोनोरो जो 64, मेयो 64, ये सब वो प्रजातियां हैं जो गेहूं की उत्पादकता बढ़ाने के लिए बौनी प्रजाति कहलाती हैं। और गेहूं को बौनापन करने के लिए जो जिन का प्रयोग किया था उसका नाम होता है नोरिन टेन, जिसकी वजह से गेहूं के पौधे बहुत बड़े नहीं होते, छोटे-छोटे होते हैं। बड़े पौधे में दिक्कत ये थी कि वो पौधे गिर जाते थे, हवाओं के लगते ही वो गिर जाते थे, हल्की फुल्की हवा चली, बारिश हुई तो गिर जाते थे, और पौधों के गिर जाने से उसके तने कमजोर हो जाते थे, जिससे फसल अच्छी नहीं होती थी। उसी तरह ओपेक टू, ये भी एक जिन है, लेकिन किसका जीन है? ये मक्के का जीन है। मैक्रोनी गेहूं असिंचित परिस्थितियों अथवा सूखे प्रभावी क्षेत्रों हेतु भी सर्वाधिक लाभदायक है, यानी ऐसी जगह पे इसका खेती की जा सकती है जहां पे बिल्कुल भी सिंचाई की आवश्यकता ना हो पाए या सिंचाई की व्यवस्था ना हो। वैसे भी इसको 50 से 70 सेंटीमीटर ही तो वर्षा चाहिए थी गेहूं को, लेकिन मैक्रोनी गेहूं को इतनी भी वर्षा नहीं चाहिए। तो सामान्यतः हम कह सकते हैं इसकी खेती राजस्थान में की जा सकती है। आगे मैं बताऊंगा कि मैक्रोनी की कहाँ कहाँ खेती की जाती है, हालांकि राजस्थान इसका उत्तर हो सकता है।
फिर गेहूं की भी कुछ अन्य किस्में हैं, जैसे सोनालिका, अर्जुन, कुंदन, राज 3077, देशरत्न, कंचन, पूसा, सिंधु गंगा, पूसा बसंत, पूसा बहार, पूसा बत्सला, यूपी 308 और कल्याण सोना। तो ये सभी प्रमुख फसलें हैं जो गेहूं की हैं। फिर यहाँ पे हम बात करेंगे गेहूं की फसल का जो रोग होता है, ठीक है, गेहूं की फसल का जो रोग होता है उस रोग को हम कहते हैं रस्ट। और ये जो रस्ट होते हैं ये तीन प्रकार के होते हैं, एक तो पीला किट, भूरा किट, काला किट। तो ये किट भी वर्ड यूज होता है और रस्ट भी वर्ड यूज होता है, लेकिन ये गेहूं के ही फसल होते हैं, यानी गेहूं फसल के रोग होते हैं। वहीं ट्रिटिकल की बात करेंगे तो ये दो बीच, किन दो के बीच का संकर है, तो गेहूं और राई, गेहूं और राई, राई जो हल्की काले रंग की होती है, सरसों पीली होती है और राई काले रंग की होती है, इन दोनों के बीच की एक संकर प्रजाति है जिसको हम ट्रिटिकल कहते हैं। करनाल बंट जो बीमारी है ये गेहूं की बीमारी है। मैक्रोनी गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो ट्रिटिकम ड्यूरम होता है। ब्यूटाक्लोर पदार्थ क्या होता है, एक शाकनाशी पौधा होता है जो क्या करता है, कहीं ना कहीं मतलब एक पदार्थ है शाकनाशी जो, जो खरपतवार होते हैं उनको खत्म करता है, उनको मारता है। उसी तरीके से आप देखोगे कि धान की उत्पत्ति वैसे कहाँ हुई थी, दक्षिण पूर्व एशिया में हुई थी। आवश्यक दशाओं में गर्मी में होता है तो गर्मी में टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक ही रहता है, 30, 35, 40, 45 तक जाता है। वर्षा भी जो है कि मानसून होने की वजह से अच्छी खासी वर्षा भी होती है, यानी 100 सेंटीमीटर से अधिक की वर्षा चाहिए, और इसीलिए ये उष्ण कटिबंधीय फसल है क्योंकि इसको गर्म जगह की आवश्यकता होती है। और धान गहनता प्रणाली जो होती है दोस्तों, सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन जिसको एसआरआई कहते हैं, इसके बारे में अगर हम बात करें तो इसका विकास मेडागास्कर में हुआ है। धान के खेतों को बार बार क्लेदन एवं शुष्कन किया जाता है, मतलब कि थोड़ा गीला किया जाता है, थोड़ा सूखा किया जाता है, जिससे बीज की कम आवश्यकता होती है, बीज खर्च में कटौती होती है, जल की कम आवश्यकता होगी, बिजली की कम खपत होगी और इसके साथ ही मीथेन का भी कम उत्सर्जन होगा। क्योंकि आपने कई बार पढ़ा होगा कि जो ग्लोबल वार्मिंग पैदा करने वाली एक महत्वपूर्ण गैस है कार्बन डाइऑक्साइड, उसके बाद जो दूसरी महत्वपूर्ण गैस होती है मीथेन होती है। तो मीथेन का प्रोडक्शन या मीथेन कहाँ से उत्पादित होती है, धान के खेतों से भी उत्पादित होती है। जो पशु जो जुगाली करते हैं, अपना भोजन पचाते हैं, तो उनके मुंह के पास जो झाग होता है ना, खासकर गाय, भैंस, बकरी, मवेशी जो होते हैं, तो इन झाग में भी मीथेन गैस होती है। तो हम मीथेन गैस को भी कम कर सकेंगे और जब कम उत्सर्जन होगा तो ग्लोबल वार्मिंग भी कम कर सकेंगे। वहीं प्रमुख खरीफ फसलों की बात करें तो मूंग, अब देखिए खरीफ फसल कौन सी होती है जो गर्मी में आपको पैदा की जाती है, जूट हो गया, रागी, सोयाबीन, तंबाकू, उड़द, अरहर, मतलब मुख्यतः जो दाल आपके घरों में यूज होती है वो खरीफ की फसलों में मानी जाती है। अब चावल की बात करें तो चावल की खेती के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र दोस्तों उत्तर प्रदेश में आता है। 2020-21 के आंकड़े में यह कहा गया कि क्षेत्र की बात हो रही है, यानी कि चावल की जो खेती होती है वो कितने बड़े क्षेत्रफल पर होती है, तो 5.68 मिलियन हेक्टेयर। लेकिन अगर मैं कहूँ टोटल प्रोडक्शन कहाँ पे होता है सबसे अधिक, तो भाई वो तो पश्चिम बंगाल है। मैं चावल के उत्पादन की बात नहीं कर रहा, हो सकता है कि पश्चिम बंगाल में केवल दो हेक्टेयर खेत पे ही जो है कि इतना बड़ा चावल हो जाए, दो मिलियन हेक्टेयर पे बहुत अधिक चावल हो जाए, सौ किलो। मान लेते हैं कि दो हेक्टेयर खेत पर, दो हेक्टेयर भूमि पर सौ किलो जो है कि चावल हो जाए, तो ये टोटल प्रोडक्शन वेस्ट बंगाल का ज़्यादा है। लेकिन यूपी में जो चावल की खेती के लिए जो क्षेत्रफल है वो हो सकता है चार हेक्टेयर हो, पाँच हेक्टेयर हो, लेकिन वहाँ पे प्रोडक्शन केवल तीस ही चालीस किलो होता है, पचास किलो होता है। तो समझ गए प्रोडक्शन और खेत का पैटर्न। वहीं पे भारत के चावल के कटोरे के क्षेत्र का जो नाम है वो कृष्णा गोदावरी डेल्टा। सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न ये कई बार आपसे पूछा जा चुका है। और ये रॉयल सीमा जो क्षेत्र है आंध्र प्रदेश का, वहां पर कृष्णा गोदावरी का जो डेल्टा क्षेत्र है वहां पर चावल का उत्पादन बहुत अधिक होता है, तो ये चावल के कटोरे के रूप में जाना जाता है। और धान की अगर उत्पादकता की बात करें कि प्रोडक्टिविटी, तो वो सबसे अधिक कहाँ पे है? पंजाब में। अब यहाँ पे तीन बातें आ गई, तीनों बात को मैं क्लियर कर दूं। सबसे पहली बात कि मान लीजिए मुझे एक बीघे खेती पर जो है कि वो करना था, धान की खेती करनी थी, तो इस एक बीघे में वेस्ट बंगाल में जो है कि टोटल प्रोडक्शन हुआ मान लो 18 किलो, ठीक है, क्लियर है बात। और लेकिन अगर मैं कहूँ इसी में पंजाब में अगर मैं बात करूँ तो पंजाब में खेती हो गई इस पर 22 किलो, यूपी की बात करूं तो यूपी की खेती हो गई 2 किलो, तो प्रोडक्टिविटी किसकी अधिक है, उत्पादकता 22, जो कि पंजाब की अधिक है। और अगर मैं कहूं इसी एक बीघे क्षेत्र में, या यूं कहें कि क्षेत्रफल कितना अधिक है, सबसे अधिक यूपी में है जहां पर चावल की खेती होती है, लेकिन प्रोडक्शन सबसे अधिक होता है वेस्ट बंगाल में, प्रोडक्टिविटी सबसे होती है अधिक होती है पंजाब में। तो फिर से यहाँ पे कुछ चावल की प्रमुख किस्में हैं, जैसे आप देखो कि जमुना हो गया, करुणा हो गया, जया, कांची, कृष्णा, कावेरी, हंसा। ऊपर हमने धान की पैटर्न देखे थे, अब यहाँ चावल की देख रहे हैं। हालांकि धान से ही चावल निकलता है, लेकिन वही है ना कि अलग-अलग पैटर्न में जो है कि अलग-अलग नाम आते रहेंगे आपके सामने। तो विजया, पद्मा, बाला, रत्ना, अन्नपूर्णा, जगन्नाथ, ये सब है। तो आपको याद नहीं करना है, बस एक एक बार रीडिंग कर लेना है, ताकि अगर उस नाम से आप परिचित रहेंगे तो आपको नाम पता रहेगा। अब जैसे जो जून जुलाई में सामान्यतः जो धान बोया जाता है उसको हम अमन धान भी कहते हैं, और नवंबर दिसंबर में इसकी कटाई की जाती है, जो सिंपली खरीफ की फसल मानी जाती है। फिर वहीं बोरो या दलऊ धान जो होता है वो नवंबर दिसंबर में उगाया जाता है और मार्च अप्रैल में काटा जाता है। और नवंबर दिसंबर में कहाँ मुख्य रूप से उगाया जाएगा? तमिलनाडु में, क्योंकि यहाँ पे लौटते मानसून से वर्षा देखने को मिलती है, इस वजह से यहाँ पर इसकी पैदावार होती है। पूसा सुगंधा फाइव और बारानी द्वीप, ये किस फसल की किस्म है? तो ये धान की किस्म है कि पूसा सुगंधा फाइव और बारानी द्वीप। वहीं बासमती चावल की एक संकर प्रजाति को भी डेवलप किया गया, इसका नाम रखा गया पूसा आर एच टेन। क्या रखा गया? पूसा आर एच टेन रखा गया है। और अब हम बात करते हैं तो यहाँ उसके बाद आप देखोगे कि ये जो है बासमती चावल की संकर प्रजाति है, जिसको हम कहते हैं पूसा आर एच टेन। और वहीं बासमती चावल की रोपाई हेतु जो बेहतर उत्पादकता बीज दर होती है वो होनी चाहिए कि कम से कम 15 से 20 किलोग्राम बीज बोने चाहिए प्रति हेक्टेयर के हिसाब से। तो बासमती चावल की जो रोपाई हेतु बेहतर उत्पादकता बीज दर क्या होती है कि अगर आपको एक हेक्टेयर में 15 से 20 किलोग्राम अगर आपको चावल मिल जाता है तो आप कहोगे, ठीक है।
चावल के तीन बड़े उत्पादक राज्य, अब देखिए पहले नंबर पे आता है वेस्ट बंगाल, मैं यही तो बता रहा था, दूसरे पे आता है यूपी और तीसरे पे आता है पंजाब। तो वेस्ट बंगाल में सबसे अधिक प्रोडक्शन होता है, यूपी में सबसे अधिक खेत प्रयोग होते हैं, खेत या सबसे अधिक जमीन का प्रयोग होता है चावल की खेती के लिए, और पंजाब में सबसे अधिक प्रोडक्टिविटी होती है, मतलब कम क्षेत्र में भी सबसे अधिक जो पैदावार होती है वो पंजाब में होती है। लेकिन टोटल क्षेत्र में अगर हम बात करें या टोटल प्रोडक्शन सबसे अधिक होता है तो पश्चिम बंगाल में होती है। वहीं चावल की फसल के लिए कुछ प्रमुख जैव उर्वरकों का प्रयोग किया जाता है जो कि प्राकृतिक खेती की ओर बढ़ते हैं। हम यहाँ पे रासायनिक उर्वरक नहीं बल्कि जैव उर्वरक की बात कर रहे हैं। तो ये कई बार पूछा जाता है कि नील हरित शैवाल, जिसको हम लोग दो नाम से जानते हैं, इंग्लिश में तो हम इसे कहते हैं ब्लू ग्रीन एल्गी यानी कि बीजीए, और दूसरा एक वैज्ञानिक नाम होता है इसका साइनोबैक्टीरिया। क्या कहते हैं इसको? साइनोबैक्टीरिया। तो नील हरित शैवाल होता है। दूसरा है एजोस्पिरिलम होता है, फिर तीसरा एजोला होता है, चौथा फास्फोबैक्टीरिया होता है। तो ये सभी चावल की खेती के लिए प्रसिद्ध जैव उर्वरक है। इसके बाद पश्चिमी तट की अपेक्षा पूर्वी तट पर अधिक धान का उत्पादन होता है, जबकि पूर्वी तट की अपेक्षा पश्चिमी तट पर वर्षा अधिक होती है। तो ये भाई अब देखिए चावल की खेती के लिए वर्षा तो अधिक चाहिए चाहिए, तो पश्चिमी तट पर जो है कि सामान्यतः इस तट पे जो है कि वर्षा ज्यादा होती है, लेकिन चावल की खेती आपको इस तट पे दिख रही है बंगाल की खाड़ी में, क्योंकि पश्चिम बंगाल यहाँ दिख रहा है, ओडिशा यहाँ पर दिख रहा है, आंध्र प्रदेश कृष्णा गोदावरी डेल्टा यहाँ दिख रहा है, तमिलनाडु यहाँ दिख रहा है। तो इन्हीं क्षेत्रों में तो जो है कि सबसे अधिक चावल की खेती हो रही है। भाई ऊपर पश्चिम बंगाल हो गया, यहाँ उड़ीसा में भी खेती अच्छी होती है, यहाँ आपको आंध्र प्रदेश के पास कृष्णा गोदावरी का डेल्टा देखने को मिल रहा है, और यहाँ पे लौटते मानसून से तमिलनाडु में वर्षा होती है, तो वर्षा तो यहाँ पे ज्यादा होती है। और अब हम देखते हैं कि संकर धान की खेती के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्रफल उत्तर प्रदेश में होता है, यानी कि जो संकर धान यानी कि हाइब्रिड जो प्रजाति होती है उसकी खेती अगर हम बात करें तो सर्वाधिक उत्तर प्रदेश में आपको देखने को मिलती है। और चावल का सर्वाधिक उत्पादन प्रति हेक्टेयर या उत्पादकता, जिसको मैं कब से बता रहा हूँ प्रोडक्टिविटी, ये किस राज्य में? तो पंजाब में। यानी एक हेक्टेयर क्षेत्रफल में ही चार हजार तीन सौ छियासठ किलोग्राम गेहूं की खेती हो जाती है। चार हजार तीन सौ छियासठ किलोग्राम गेहूं की खेती, सॉरी चावल की खेती यहाँ पर हो जाती है। लेकिन अगर मैं वेस्ट बंगाल की बात करूं तो एक हेक्टेयर भूमि पे शायद मुझे लगता है कि 2000 किलोग्राम केवल खेती हो पाएगी। यूपी में अगर मैं बात करूं एक हेक्टेयर जमीन पर तो हो सकता है वहां पे 1500 किलोग्राम की ही बस खेती होगी। तो प्रोडक्टिविटी किसकी अधिक है? पंजाब की अधिक है। लेकिन अगर मैं कहूँ टोटल प्रोडक्शन सबसे अधिक किसका हुआ, तो मैं कहूँगा कि 10 मिलियन टन प्रोडक्शन हुआ है चावल का सबसे अधिक बंगाल में। और दूसरे नंबर पे मान लीजिए 8 मिलियन टन प्रोडक्शन हुआ है यूपी में। तीसरे नंबर पे पंजाब आता है जहाँ पे 7 मिलियन टन प्रोडक्शन हुआ है। तो मिलियन टन वर्ड यूज कर रहा हूँ अब एक हेक्टेयर की बात नहीं हो रही है, तो टोटल प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी दोनों में ये डिफरेंस आपको पता चल गया होगा। तो अब दोस्तों हम लोग मिलेंगे अगली क्लास में आपसे।
नहीं, अगली क्लास में नहीं, अभी हम दो मिनट और कवर करेंगे ताकि फिर हम नकदी फसल पर रोकेंगे जो इसके बाद शुरू होने वाला है। तो यहाँ पे देखिए कुछ फसल है और यहाँ पे कुछ प्रमुख राज्य हैं। जैसे चावल सबसे अधिक कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल में। गेहूं कहाँ होता है सबसे अधिक? तो उत्तर प्रदेश में होता है। कपास सबसे अधिक कहाँ होता है? गुजरात में होता है, महाराष्ट्र सेकंड नंबर पे है। सरसों सबसे अधिक कहाँ होती है? जो कि तिलहनी फसल है, राजस्थान में। अब यहाँ पे कुछ आंकड़े हैं। पिछले पांच वर्षों में धान की खेती के अंतर्गत क्षेत्र में लगातार वृद्धि होती हुई दिख रही है, मतलब धान की खेती अब ज्यादा क्षेत्रों पर हो रही है। कपास की खेती का क्षेत्र गन्ने की तुलना में काफी अधिक है। भाई कपास की खेती बहुत अधिक बड़े क्षेत्र पे होती है, इसीलिए तो हमारे यहाँ सूती वस्त्र उद्योग बहुत बड़े स्तर पे है। ज्वार की खेती क्षेत्र तिलहनों की तुलना में कम है। ज्वार की खेती अगर ज्यादा होती तो हमें तिलहन यानी कि जो दाल वगैरह होती है, तिल वगैरह होती है, मतलब तेल वगैरह, इसकी उपलब्धता कम होती और रेट बहुत अधिक हो जाता। हालांकि अभी भी रेट कम नहीं है, लेकिन ज्वार की खेती की अपेक्षा तिलहन की खेती ज़्यादा होती है। और गन्ने की खेती क्षेत्र में कभी वृद्धि तो कभी कमी आई है, अतः निरंतर वृद्धि या निरंतर कमी हम नहीं कह सकते। तो निरंतर वृद्धि आपको धान की खेती में, कपास की खेती में मिला और तिलहन की खेती में मिला, लेकिन गन्ने की खेती में निरंतर वृद्धि नहीं हुई है। तो ये तो थी दोस्तों बस आज की आपकी क्लास कंप्लीट होती है। और अगली क्लास हम लोग पढ़ेंगे नकदी फसल, क्योंकि मैं भी देखिए थक गया हूँ सुबह से जो है कि जॉब करके आके, फिर करंट अफेयर से एक घंटे क्लास, फिर आपकी सवा घंटे की पॉलिटी की क्लास जो अभी साढ़े मतलब छः बजे के आसपास है, और अब एक घंटे के लगभग ज्योग्राफी की। तो आप इमेजिन कर सकते हो दिन भर बाहर जॉब करके आना, फिर उसके बाद रूम पे आके आप लोगों के लिए डेडिकेशन के साथ लगातार क्लासेस बनाना और उतनी ही एनर्जी के साथ चाहे कोई भी क्लास आप उठा के देखो। अभी पिछले पाँच घंटे मैंने तीन क्लास बनाई है और किसी में भी मैंने अपना एनर्जी लेवल डाउन नहीं होने दिया, ना आपको समझाने में किसी प्रकार की कटौती की है, कोई कोटा पूर्ति नहीं, पूरी ही तत्परता और पूरी एनर्जी के साथ आपको लगातार पढ़ा रहा हूँ मैं। और वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कर देना दोस्तों। और अगर आप भी चाहते हैं कि इसकी PDF लेना चाहते हैं तो केवल इसकी ही नहीं, आप किसी भी PDF को लेना चाहते हो हमारे घटना चक्र के शॉर्ट नोट्स की, सभी को हमने तैयार कर रखा है, तो उसको आप परचेस कर सकते हो। बर्गर के प्राइस से भी बहुत कम प्राइस रखा गया, आप इजीली उसको अफोर्ड भी कर सकते हो। हर एक PDF का अलग अलग प्राइस है। WhatsApp नंबर दिया गया वीडियो के नीचे मोर सेक्शन में, वहां से आप उसे नोट करके आप उस पर मैसेज करेंगे तो वहाँ पे सारा पेमेंट डिटेल, सारे प्राइस, सारे सब्जेक्ट, सब कुछ वहाँ पे आराम से आपको मिलेगा। उस नोटिस को आप पूरा पढ़ लीजिएगा, गाइडलाइन को, और उसको फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे आपको PDF मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, love you दोस्तों।